हेलो एवरीवन, आप सभी को एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना YouTube channel Hindi tricks and Masti में। मैं हूं कुमार चौधरी और लेकर के आया हूं आप लोगों के लिए एक नई video. इस video में हम लोग सीखेंगे आधार enrolment slip से, जिसे आम बोलचाल की भाषा में आधार कार्ड की पर्ची कहा जाता है, उसकी enrolment आईडी को यूज करके आप किस तरह से मात्र दो मिनट के अंदर original आधार कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए ना ही आपको कोई टोल फ्री नंबर पे कॉल करना है, मैं आपको डायरेक्ट enrolment आईडी से आधार डाउनलोड करके इस video में दिखाने वाला हूं। दोस्तों, अभी हाल ही में UIDAI ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट में काफ़ी सारे बदलाव किए हैं, जिसके बाद आम लोगों को आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। तो अगर उनमें से आप भी हैं, आप भी कोई दुकानदार हैं या फिर अपना आधार खुद डाउनलोड करना चाहते हैं, तो ये video आपको ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इस video में मैं इसकी नई ट्रिक के बारे में बात करूंगा कि इसकी नई प्रोसेस क्या है और साथ ही साथ आपको आधार डाउनलोड करके भी लाइव दिखाने वाला हूं। तो आइए बिना देरी किए हुए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन में और उसमें बताता हूं कि आपको किन किन स्टेप को फॉलो करना है और किस तरह से आप आधार डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आधार को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र के एड्रेस बार में my Aadhaar dot U I D A I dot G O V dot in को टाइप करना है। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। उसके बाद आप आधार की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ से आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे में आपको डाउनलोड आधार का ऑप्शन मिलेगा, उसमें आपको क्लिक कर लेना है और फिर यहाँ पे आपको enrolment आईडी को चूज करना है और नीचे में आपको अपना 28 डिजिट का enrolment आईडी और डेट एंड टाइम को डालना है। यहाँ पे enrolment slip की जो भी enrolment आईडी है 14 डिजिट की, वो मैं डाल लेता हूँ। बाद आगे की प्रक्रिया में हम में से 90% लोग गलती करते हैं, जिसके कारण से आधार डाउनलोड नहीं हो पाता है। तो वो क्या गलती करते हैं, इसके लिए मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा पीछे की ओर चलते हैं और यहाँ पे check enrolment and update status पर क्लिक करते हैं, जिससे यहाँ पे मैं फिर से वही enrolment आईडी को डाल के दिखाने वाला हूँ। इसमें आप आधार enrolment आईडी को डाल के चेक कर सकते हैं कि आपका आधार जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है। और हम में से अधिकतर लोग कहाँ पे गलती करते हैं, इसी को मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले 14 डिजिट की enrolment आईडी को डाल लेते हैं।
और इसके आगे के प्रोसेस में आप सबसे पहले दिन को डालते हैं, फिर महीना को डालते हैं, फिर साल को डालते हैं, जो कि सबसे बड़ी गलती यहीं पे होती है। इसमें आपको आगे के प्रोसेस में सबसे पहले वर्ष को डालना है और उसके बाद महीना को डालना है और उसके बाद फिर दिन को डालना। तो चलिए सबसे पहले वर्ष डालते हैं जो कि 2022 है। महीना को डालते हैं जो कि जनवरी है, जीरो एक डालते हैं और फिर तारीख को डालते हैं और उसके बाद हम लोग घंटा, मिनट और सेकंड को भी डाल लेते हैं। और ऐसा हम लोग इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि यहाँ से ऊपर में जब आप देखेंगे तो वहाँ पे देखने को मिलेगा कि enrolment नंबर में कोई भी बदलाव नहीं है। आपको इसी तरह से enrolment नंबर आपको डालना है। और जब डेट एंड टाइम की बात आती है तो यहाँ ऊपर में देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है Y Y Y Y M M D D, मतलब सबसे पहले ईयर को डालना है, फिर मंथ को डालना है और उसके बाद फिर डे को डालना है। तो सही से हमने अपना enrolment आईडी डाल लिया है और अब उसके नीचे में जो कैप्चा आ रहा है उसे डाल के सबमिट करके देखते हैं। तो यहाँ से देखिए नीचे में आपका बता रहा है कि your Aadhaar has been generated, मतलब आपका आधार कार्ड बन गया है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं U I D I dot G O V dot in की वेबसाइट। तो चलिए अब इसे हम लोग डाउनलोड करके चेक करते हैं कि क्या enrolment आईडी नंबर को डाल के डाउनलोड हो पा रहा है या नहीं। इसके लिए वापस हम लोग माई आधार की होम पे चलते हैं और वहाँ से फिर से डाउनलोड आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और फिर यहाँ पे enrolment आईडी को चुनते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना 14 डिजिट की enrolment आईडी और 14 डिजिट की डेट एंड टाइम को उसी प्रकार से भर लेते हैं, जिसमें डेट एंड टाइम वाले ऑप्शन में सबसे पहले साल को लिखेंगे वाई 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 वाई, उसके बाद मंथ को लिखेंगे एम एम, उसके बाद डे को लिखेंगे और फिर समय में सबसे पहले घंटे को लिखेंगे और मिनट को और सेकंड को, और उसके बाद नीचे में जो भी कैप्चा आ रहा है उसे फिल करके सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे इनवैलिड कैप्चा आ रहा है, इसे हम फिर से दोबारा कैप्चा को फिल करते हैं और फिर से सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। तो आप यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं OTP successfully dispatched to your Aadhaar registered mobile number. तो आपके आधार में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसमें आपका वन टाइम पासवर्ड भेज दिया गया है। इसे थोड़ा नीचे करना है और यहाँ पे इंटर ओटीपी वाले ऑप्शन में मोबाइल में जो भी ओटीपी आया है उसे यहाँ पे डाल लेते हैं।
और फिर वेरीफाई एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, जिसके बाद आप देखेंगे कि आपका आधार सफलतापूर्वक डाउनलोड हो चुका है। और इसे ओपन करने के लिए जिस भी व्यक्ति का आधार कार्ड है उसके नाम के first four letter capital letter में और जन्म के वर्ष को पासवर्ड के रूप में डाल के इस फाइल को खोल के प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप प्लीज़ हमें नीचे कमेंट करके बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह की ढेर सारे टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो आपको हिंदी में हमारे चैनल पर मिल जाएंगे और मैं आप लोगों के लिए नई नई वीडियो लाता रहता हूं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को आप अपने रिलेशन या फिर फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो फिर मिलते हैं जल्द ही एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।